हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। लेकिन जो Indian crypto यूज़र्स है वो इस टाइम पे अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं, खासकर जो इंटरनेशनल Exchanges पे trade करते हैं। पहले apple store से इंटरनेशनल applications जो थी crypto exchanges की वो हटा दी गई, फिर वेबसाइट के जो डोमेन थे, यूआरएल थे वो ब्लॉक कर दिए गए, फिर अगले दिन play store से भी रिमूव कर दी गई applications. और अभी जो सबसे बड़ा सवाल निकल के आ रहा है यहाँ पर कि क्या जो अभी इंस्टॉल्ड ऐप है वो भी हट जाएंगी या वो भी काम करना बंद कर देंगी कि नहीं करेंगी, तो इस बारे में बात करूंगा। और Binance और जो बड़े Exchanges हैं उनकी क्या लेटेस्ट डेवलपमेंट है, Binance का क्या कहना है कि अगर ऐप इंस्टॉल है तो क्या करना चाहिए, और OKX की तरफ से एक बड़ी स्टेटमेंट निकल के आई है उस बारे में बात करूंगा और सॉल्यूशन की बात करूंगा, यहाँ पे आपको करना क्या चाहिए। तो दोस्तों सिचुएशन कैसी भी हो, हम आपके साथ बने हुए हैं, जो भी अपडेट आएगी लगातार करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप भी अपना काम कीजिए, वीडियो को लाइक करिए, परेशान होने से कुछ नहीं होता, वीडियो को शेयर कीजिए, सॉल्यूशंस पे काम कीजिए और कोई पहाड़ नहीं टूट रहा है। और अगर आप इंटरनेशनल Exchanges पे trade नहीं करोगे तो दुनिया इधर से उधर नहीं हो जाएगी। चीज़ें क्लियर होने का वेट भी कर लोगे तो एक दो महीने के अंदर सारी चीज़ें क्लियर होंगी और ऑप्शंस निकल के आएंगे। लेकिन फ़िलहाल क्या-क्या ऑप्शंस हैं मैं इस बारे में आपको इस वीडियो के अंदर भी बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे जो OKX की अपडेट निकल के आई है वो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट निकल के आई है। उनका कहना है कि सात दिनों के अंदर जो इंडियन यूज़र्स हैं अपने केवाईसी या अपना पर्सनल डाटा है वो अपडेट कर लीजिए, नहीं तो आपके जो ट्रेडिंग करते हो या आप डिपॉजिट करते हो उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि ब्लॉक कर दिया जाएगा। लेकिन आप वहाँ से विड्रॉवल कर पाओगे, लेकिन विड्रॉल कब तक कर पाओगे उसकी कोई ड्यूरेशन नहीं बताई है। तो कम से कम हफ्ते भर के अंदर तो आप विड्रॉ कर सकते हो। उनका ये भी कहना है कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन इसलिए भी चाहिए कि क्योंकि वो कंप्लाई करना चाह रहे हैं लोकल रेगुलेशंस के साथ में। अब यहाँ पर क्या होगा, कब होगा, कैसे होगा, ये एक क्वेश्चन मार्क है। और रेगुलेशंस कब आए, ये कंप्लाइंट करेंगे नहीं करेंगे। तो आपके पास में अगर OKX पे कुछ cryptocurrency होल्ड करते हो, क्योंकि इसका तो लिस्ट में भी नाम नहीं था, फिर भी जो है रिस्ट्रिक्ट कर दिया, होल्ड करते हो तो बेटर यही है कि अपना आप विड्रॉ कर लीजिए। क्या सॉल्यूशन है उसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर Binance, क्योंकि एक आपको यही है ना कि जो Exchanges हैं उनके Apps तो इंस्टॉल्ड हैं, क्या वो भी काम करना बंद कर देंगे? क्योंकि एक यूज़र था Binance पे, ट्विटर पे या एक्स पे, उनसे पूछा कि I am a old user sir, now everybody is talking about old users app will stop working, क्या ये ऐसा हो सकता है? तो उस पर Binance की तरफ से जो स्टेटमेंट है, गोल मोल को आंसर है, लेकिन यहाँ पे फिर भी कहीं ना कहीं बताया गया है कि we appreciate your contact, currently existing users are able to continue using apps. अब यहाँ पर जब you Apple store से ऐप हटा दिए, वेबसाइट्स ब्लॉक कर दी और और जो है आपका play store से हटा दिया, तो यहाँ पर कितनी देर लगेगी कि ये एप्लीकेशन को वर्क करने से बंद करने में, you never know. तो ये कहना कि ये एक सॉल्यूशन है कि चलो यहाँ पर हमारे पास में ऐप है वो trade कर सकते हैं, अगर मान लीजिए ऐप भी बंद कर दी तो फिर क्या करोगे, या ऐप ने काम करना बंद कर दिया, या आपका फ़ोन चोरी हो गया, आपका फंड यहाँ पे रखा हुआ है, फ़ोन क्रैश हो गया, या सॉफ्टवेयर अपडेट ऐसा मांग लिया कि आपको करना ज़रूरी है, उस केस के अंदर आप क्या करोगे? तो सॉल्यूशंस पे काम करना चाहिए। कई लोगों ने देखा ना, खुराफाती दिमाग होते हैं तो अलग ही सोचते हैं। उन्होंने बोला कि हम तो वीपीएन यूज़ कर लेंगे, हम तो दुबई चले जाएंगे, हम तो श्रीलंका चले जाएंगे। अरे भैया, डेढ़ करोड़ यूज़र्स हैं Binance के, तो कितने लोग वहाँ चले जाएंगे या कितने लोग वीपीएन यूज़ कर लेंगे। और वीपीएन के ऊपर जो Binance की स्टेटमेंट आई है, वीपीएन अगर आप यूज़ करते हो, वीपीएन का मतलब क्या होता है? मतलब आप इंडिया में हो, कि आपका जो आईपी एड्रेस है वो किसी और कंट्री का वो ले लेंगे सॉफ्टवेयर के थ्रू। अब जब वो लेते हैं, अब आपका रशिया से आ रहा है या अमेरिका से आ रहा है, तो ये कोई कहीं से भी आ सकता है जहाँ पे आपका वेबसाइट खुल जाती है। लेकिन Binance की स्टेटमेंट क्या है कि अगर आप ऐसा करते हो, अब आप यहाँ बैठे हो, आपकी एप्लीकेशन है चल रही है, कोई अगर लॉगिन कर लेगा एकदम से रशिया से या अमेरिका से, तो फिर ये क्या होगा? फिर वो सोचेंगे कि भैया पता नहीं कोई हैकर तो नहीं है जो हैक करने की कोशिश कर रहा है, इनके मैकेनिज्म ऐसे बने होते हैं। तो यहाँ पर Binance का भी ये कहना है कि हम रेकमेंड नहीं करते आपको जो है वीपीएन यूज़ करना, हो सकता है अकाउंट ब्लॉक कर दें, फ्रीज कर दें, सस्पेंड कर दें। तो ये सारी चीज़ों को आपने ऑब्जर्व करके चलना है। तो यहाँ पे सॉल्यूशन क्या है? यहाँ पे तीन सॉल्यूशन अभी फ़िलहाल दिख रहे हैं। एक सॉल्यूशन तो सबसे बेस्ट जो सॉल्यूशन है वो है कि भैया मैं Hardware वॉलेट ले लूँ, और अभी तो अमेज़ॉन पे भी मिल जाता है लेजर का, या ट्रेजर आप उनकी वेबसाइट से बुक कर सकते हो, नीचे हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ आप एक Hardware वॉलेट खरीद लो, सबसे बढ़िया है अगर आप बड़ा फंड यूज़ कर, जो है होल्ड करते हो, क्योंकि दो तीन हफ्ते के अंदर सारी पिक्चर क्लियर हो सकती है। और ऐसा नहीं है कि Hardware वॉलेट में रखा हुआ है तो आप कंप्लाई नहीं कर सकते, टैक्स जो है आप आईटीआर नहीं फाइल कर सकते, सारी चीज़ों के प्रोसेस होते हैं। बस आप अपने वॉलेट के अंदर होल्ड कर रहे हो क्योंकि आपको इंडियन Exchanges पे भरोसा नहीं है। जब आप उसको सेल करोगे आप उस पर टैक्स दोगे। दूसरा, आप ऑनलाइन वॉलेट में रख सकते हो, जैसे कि आपका हो गया ट्रस्ट वॉलेट हो गया, ब्लॉकचेन हो गया, या आपका सेफ पाल हो गया, उस पर रख सकते हो।
एक और सॉल्यूशन है कि कई Exchanges इंटरनेशनल अगर आप trade करना चाहते हो, देखो कई लोग होता है ना जिसकी जो हमें trade करना ही है, हमारी सिचुएशन ऐसी है कि हमें trade करना है, पैसे कमाने हैं, तो यहाँ पे कुछ Exchanges हैं जैसे कि Bitget हो गया, बायबिट हो गया, वो अभी भी यहाँ पर चल रहे हैं। और मैंने वेरीफाई करने की कोशिश की, चेक करने की कोशिश की, जो play store है उस पर Bitget का अभी ऐप, जो ऐप है वहाँ अवेलेबल है। तो अगर आप एक ऑप्शन ऑल्टरनेटिव देख रहे हो और टेम्परेरी सॉल्यूशन देख रहे हो तो यहाँ पर ये किया जा सकता है कि Bitget पे ले गए, 600 से ज़्यादा उनके पास में यहाँ पर ट्रेडिंग पेयर हैं, लियोनेल मेसी उनका जो है ब्रांड एम्बेसडर है और टॉप जो है Exchanges के अंदर ये आता है। तो एक बार उसको भी आप जाके ज़रूर देखिएगा, हम नीचे उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। लेकिन यहाँ पर तीसरा ऑप्शन क्या है? तीसरा ऑप्शन है कि भैया इंडियन Exchanges पे ले जाएं। अब इंडियन Exchanges पे आप ले तो जाओगे, लेकिन चैलेंज आता है कि लिक्विडिटी और प्राइस डिफरेंस का। अब लिक्विडिटी नहीं हो पाती है, कई बार हमें वो पेयर नहीं मिल पाते हैं। तो ये तीन चार सॉल्यूशन है, वो आप डिसाइड कीजिए आपके लिए कौन सा बेस्ट है और उसके हिसाब से आप यहाँ पे अपना जो आपके लिए बेस्ट हो वो करने की कोशिश कीजिए। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है, तो जो भी करोगे अपनी पूरी रिसर्च एक बार कर लीजिएगा। कुछ भी ऑप्शन चूज़ करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से डिस्कस कीजिएगा, अपनी सारी चीज़ें देख लीजिएगा, उसके बाद कुछ भी स्टेप लीजिएगा। लेकिन ये तीन चार सॉल्यूशन है, गलत तरीके से कुछ करना कोई समझदारी वाली बात नहीं है। इंस्टॉल्ड ऐप हम बात कर रहे हैं सॉफ्टवेयर डेवलपर से, क्या वो भी बंद हो सकते हैं, क्या वो काम करना बंद कर सकते हैं? जैसे ही हमारे पास कोई अपडेट आएगी हम Telegram ट्विटर पे भी डालेंगे और यहाँ पे भी वीडियो बनाएंगे। तो इसलिए Telegram ट्विटर को हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है, वहाँ से फॉलो कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हैं, उससे बच पाओगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी और कोई भी डेवलपमेंट Exchanges की तरफ से आएगी या कुछ भी आएगी, हम करने की कोशिश कर रहे हैं हम अपनी तरफ से, और वो करते रहेंगे। तो हमारे चैनल को अगर लगता है कि आपको कुछ फ़ायदा हो रहा है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए और लोगों तक शेयर भी कीजिए, पहुंचाइए, ताकि जो परेशान हो रहे हो तो उनको सॉल्यूशन भी पता चले और क्या लेटेस्ट डेवलपमेंट निकल, निकल के आ रही है वो भी वो जान सके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट पसंद आया होगा। हमारा कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल मत भूलिए। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।